Hello and welcome back to my another video. उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, वीडियो लेकर आया हूँ Poland के लिए, जो लोग Poland में जाके काम करना चाहते हैं और जो लोग ऐसे Malta में हैं या लातविया में, स्लोवेनिया में, स्लोवाकिया में और उनकी पे सही नहीं है वहाँ पे, और या फिर उनको काम नहीं मिला हुआ है, स्पेशली Malta. आपको पता ही है बहुत सारे एजेंट लोग यहाँ Malta में भेज देते हैं आपको, टीआरसी कार्ड बन जाता है लेकिन काम नहीं मिलता। तो इसके ऊपर मैं डिटेल से वीडियो बनाने वाला हूँ। सबसे पहले तो अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना and follow me Instagram kamal kunwar 2009। आपकी जितनी भी क्वेरीज होती हैं आप मुझे मैसेज कर सकते हो Instagram पे, और अवॉइड करना वॉइस मैसेज को, टेक्स्ट कर दिया करो, मुझे ईजी रहेगा आपको रिप्लाई करने में। तो दोस्तों की होता क्या है कि अगर Poland में जाके अगर काम करते हो, Poland बड़ी कंट्री है, ठीक है, Malta से बहुत बड़ी कंट्री है और वहाँ पे इंडस्ट्री एरिया बहुत ज़्यादा है, हर प्रकार की आपको फैक्ट्री मिल जाएगी। तो उनके पास लेबर की शॉर्टेज होती है, क्योंकि लोकल बंदा होगा इतना ज़्यादा काम नहीं करेगा और उतने कम पैसे में काम नहीं करेगा जितने कि हम एशियन काम कर लेते हैं। और Malta Poland में क्या है कि वहाँ पे जो करेंसी है ज़लोटी चलती है, आपको पता होगा। जैसे Malta में यूरो है, लेकिन वो भी शेंजन का ही पार्ट है, यूरोपियन यूनियन का पार्ट है Poland, लेकिन वहाँ की जो करेंसी है वो अलग है, ज़लोटी है उनकी लोकल करेंसी। तो दोस्तों की मेन बात होती है कि हम कितना तक अर्न कर सकते हैं और क्या प्रोसेस है। अगर आप Malta से टूर, वैसे वीज़ा तो चाहिए नहीं आपको, सिर्फ फ़्लाइट की टिकट काटनी है आपने, वार्सा चले जाओ, और भी सिटीज़ हैं वहाँ की Poland की, और वहाँ जाने के बाद आपको किसी भी फैक्ट्री में आपने चले जाना है, आपको बहुत सारी फैक्ट्रीज मिल जाएंगी। अगर आप सीधा ऑनर के पास जाके बात करते हो तो ऑनर आपके बिहाफ पे वर्क परमिट अप्लाई कर देगा, जो रफली फिफ्टी यूरो उसकी कॉस्ट पड़ती है वर्क परमिट की, और आपको सीधा बोल सकता है कि आज से ही आ जा भाई काम पे तू, और आपको रख लेंगे काम पे वो बिना वर्क परमिट के। आप, आपका वर्क परमिट अप्लाई होता रहेगा। या फिर आप चाहते हो कि यार नहीं यार मैंने इतनी जल्दी नहीं करना है, आप वर्क परमिट अप्लाई कर दो, वापस आ जाओ Malta या कहीं और, जैसे एस्टोनिया, स्लोवेनिया, कहीं पे भी हो आप, लेकिन आपका जो टीआरसी कार्ड है मिनिमम दोस्तों तीन महीने का आपके पास वैलिडिटी होनी चाहिए वर्क परमिट अप्लाई करते समय Poland की। ऐसा नहीं कि हाँ भी मेरे पास तो कार्ड एक्सपायर हो गया फिर भी वहाँ पे काम आपको मिल जाएगा दोस्तों, बिना कार्ड के भी काम मिल जाएगा, लेकिन पुलिस पकड़ लेगी तो आपको वार्न करेगी, तो फिर आपका जो टीआरसी कार्ड है Poland का बनने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे और फिर आप एज अ इलीगल हो जाओगे और फिर आपको बैक होम जाने के लिए प्रॉब्लम आ जाएगी बाद में। आप किसी भी कंट्री से बिलोंग करते हो, एक ना एक दिन आपको घर तो वापस जाना पड़ेगा। अगर बिना कार्ड के अगर जाओगे तो वापस आ नहीं पाओगे। तो बेटर यही है कि जब भी आपने अप्लाई करना है तो आपका कार्ड कम से कम तीन महीने का पहले, तीन महीने की वैलिडिटी होनी चाहिए। और मेन बात होती है कि कितना बंदा कमा लेता है। अगर बारह से दस से बारह घंटे की अगर आपको काम मिलता है एक छुट्टी करके, तो आप खा पी के रूम रेंट, खाना पीना जो भी सारा कुछ कर करा के इंडिया का एक लाख सेव कर लोगे। ये लड़के जो गए हैं Malta से उन्होंने मुझे बताई है ये, और जो अभी वहाँ पे फ़िलहाल काम कर रहे हैं, बहुत सारे थे लड़के थे डिलीवरी में थे। और क्योंकि दोस्तों जो डिलीवरी का जो काम है ना, हर बंदे को रास नहीं आता। जब किसी को रास आता है तो उसको वो पैसे में पैसे से नहला देता है, और जब उसको रास नहीं आता है तो उसको पूरा डुबा देता है। काम नहीं कर लगता उसको, ऑर्डर नहीं पड़ते उसको, और जहाँ बैठा है वो बैठेगा बैठा रह जाता है। तो हर बंदे को रास आता नहीं डिलीवरी का काम। तो फिर उसको किसी ने बताया था ऐसा, तो फिर वो चला गया। तो अभी वहाँ पे वो खुश है और सही काम कर रहा है, क्योंकि इससे आपको भी खुशी होती है। अगर आप कहीं भी काम कर रहे हो, आपको पता है कि भाई इतने पैसे मेरे बनेंगे, तो आपको खुशी होगी। क्योंकि जैसे डिलीवरी का हो गया, टैक्सी का हो गया, इसमें कोई फिक्स सैलरी तो होती नहीं है। आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना अर्न कर सकते हो, कितनी मेहनत दे सकते हो, कितना एफर्ट दोगे अपने काम को, तभी जाके उतनी आपको अर्निंग होगी। अगर आपको चाहते हो कि यार नहीं, जैसे Malta में बहुत सारे बंदे आए हुए हैं जिनके पास काम नहीं है, आपके पास सुनहरी मौका यही है कि आप जा सकते हो वहाँ पे Poland में, वहाँ जाके वर्क परमिट अप्लाई कर सकते हो। अगर किसी ने जाना होगा, कैसे क्या करना है, आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर दूंगा डिटेल्स। आप जाके इजीली अप्लाई कर सकते हो और जाके काम कर सकते हो। और मेक श्योर करना कि आपका जब वर्क परमिट आ जाएगा तो आपने सेम टू सेम टाइम पे आपने Poland की टीआरसी कार्ड के लिए अप्लाई कर देना है। Poland का टीआरसी कार्ड थोड़ा लेंथी है दोस्तों, Malta की तरह ऐसा नहीं है कि हाँ भी आए और तुरंत बन गया, टाइम लग जाता है छः सात महीने। तो उसके बाद फिर आपको Malta का Poland का टीआरसी कार्ड मिल जाता है। देन आफ्टर गेटिंग आप कहीं से भी बिलोंग करते हो, आप जा सकते हो। और हाँ, वहाँ पे क्या होता है कि अगर आपने ड्राइविंग लाइसेंस का सोचा हुआ है तो फिर वहाँ पे ड्राइविंग लाइसेंस लेना बहुत हार्ड है, क्योंकि वहाँ की पोलिश लैंग्वेज में सारा कुछ ट्रांसलेशन होता है, थ्योरी पास करना पड़ेगा आपको, और बहुत लेंथी है। एक लड़का यहीं से ही गया था, वो टैक्सी ड्राइवर में आया था, लेकिन उसका टीआरसी कार्ड नहीं बना। जैसे आप लोगों को पता है कि टीआरसी टैक्सी ड्राइवर के लिए कंपलसरी कर दिया था कि मॉल्टीज लाइसेंस या फिर यूरोपियन लाइसेंस होना चाहिए, लेकिन उसका वीज़ा टैक्सी ड्राइवर का था, जिस वजह से फिर वो रिस्क लिए बिना अपना वीज़ा एक्सपायर होने से पहले वो अभी Poland में चला गया और वहीं पे ही लोकल इंडियन रेस्टोरेंट में वो काम कर रहा है। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन, किसी ने अगर Poland मूव होना होगा, कैसे काम कर सकते हो, वहाँ जाके कितनी सैलरी मिलेगी, ये सारी चीज़ें मैंने डिटेल से आपको बता दी है। Thank you so much for watching my video.